हालो एबरिवान वेल्कम बेक तो माई चानल आज हम बनाएंगे एक क्विक प्रेफ़स्ट भेज सैंड्वीच यह बनाना बहुत है आसाल है चलिए स्टार्ट करते हैं पहले हम बाउल में एक खीरा को कट करके डालेंगे उसके बाद मैंने गाजर को ग्रेट कर लिया है उसको भी डाल देंगे एक बड़े साइज प्याज को कट करके डालेंगे चोटे चोटे पीसेस में कट किया हुआ टोमाटो आदे चोटे चामच नमक एक चोटे चामच देही और एक बड़े चामच मियोनीज डाल कर उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए यह अभी अच्छे से मिक्स हो गया है अब हम दो ब्रेड की पीसस लेकर एक में टोमाटो सस लगाएंगे और एक में ग्रीन चटनी लगाएंगे यह हूमेड ग्रीन चटनी है उदिना और धहन्या पत्ता को मैंने ब्लेंड करके यह चतनी बनाया है अब उसके उपर मिक्स किया हुआ भेजिटेबल को रखेंगे और चीज स्लाइस को रखकर दूसरे ब्रेड को उसके उपर रख देंगे अब प्यान को गरम करके थुड़ा सा बटर डालेंगे मैंने यहाँ पर ग्रिल बला प्यान यूज किया है आप चाहे तो नर्मल प्यान भी यूज कर सकते हो बटर मेल्ट होते ही हम ब्रेड को रोस्ट होने के लिए एक मिनिट तक कभर करके रखेंगे और ग्यास के फ्लेम को लोग कर देंगे एक मिनिट अभी हो चुका है हम दुसरे साइट को पलट देंगे और एक मिनिट उस साइट को भी सेखने देंगे सैंड्विच अभी हो गया है हम इसको निकाल देंगे और इसी तरह हम दुसरा सैंड्विच भी सेख लेंगे चलिए मैं आपको कट करके दिखाते हूं यह देखिए कितना सुन्दर और क्रॉंची बना है कितना सुन्दर और कितना सुन्दर और कितना सुन्दर और क्रॉंची बना है